पुलिस ने इनामी बदमाशों को क्या गिरफता आपको बता दें कि उधम सिंग नगर जनपत में पुलिस द्वारा वारंटियों की धड़ पकड़ लगातार जारी है वहीं खड़ीमा पुलिस और बजार चौकी पुलिस द्वारा वी लगातार वारंटियों को जेल भेजा जा रहा है उसी के चलते आज भी खड़ीमा कोत्वा ली खड़ीमा पुलिस को आज फ़रार इनामी बदमासों की धड़ पकड़ के लिए चलाय जा रहे अभियान के तहत बड़ी सफलता हाथ लगी है खड़ीमा पुलिस ने आज पच्चिस हजार के इनामी बदमास बंटी उर्फ सर्ताज पुत्र अबरार निवासी भूड मोहलिया थाना खड़ीमा को मुखवीर की सूशना पर थारू विकास भवन खड़ीमा के पास से गरफतार किया है वहीं खड़ीमा सीओ वीर सीग ने मीडिया से रूबर होते हुए बताया कि कई दिनों से अपराधी बंटी उर्फ सर्ताज फरार चल रहा था जिस पर पुलिस ने बंटी पर 25,000 का इनाम रखा हुआ था जिस पर आज पुलिस ने बदमाज, बंटी और वसरताज को गिरफतार कर मानिनय नियाले पेश कर जेल भेज़ दिया है इनकी धर पकड़ के लिए अभियान चलाए जा रहा है उसी अभियान के क्रम में कल कोतवाली खटीमा की फीन के दौरा ये बंटी नाम का व्यक्ति है ये 25,000 का इनामी है इसको गिरफतार किया गया है ये यही पर पंजीकरत मुकदमा था जिसमें दारा 308-305,000 के इनामी चला था और ये पकड़ में नहीं आ रहा था लेकिन कल हमारी चेकोतवाली की फीन है इनने काफी मेहनत करके उसको अरेश्ट किया रहा है ये नियाले पेस्ट किया जा रहे है